Hello traders, welcome back to my YouTube channel Trading Call. Traders आज आपके लिए फिर से लेके आ गए हैं चार से पाँच इंट्राडे स्टॉक्स जो कल के लिए रहने वाले हैं, जिनमें कल एक बड़ा ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है। उनकी पूरी डिटेल एनालिसिस करके हम लोग देख रहे होंगे कहाँ पे हमारी एंट्री बनेगी, क्या क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं, साथ में किस तरीके का प्राइस एक्शन हमारा स्टॉक शो कर रहा है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशनल वीडियो रहने वाली है और पूरा आपको डिटेल बताई जाएगी और कौन सा प्राइस एक्शन है वो भी आपको पूरा ठीक से बताया जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। जो सबसे पहला स्टॉक है ट्रेडर्स जो कल के लिए रहने वाला है वो है हमारा अंबुजा सीमेंट्स का, ठीक है। इसमें क्या है, फिफ्टी मिनट की कैंडलस्टिक्स अभी यहाँ पे मैंने लगाई हुई है, जैसा कि आप इसमें क्लियरली देख पा रहे हैं। जो ऊपर वाली ट्रेंड लाइन है बहुत ही अच्छी एक रेजिस्टेंस लाइन बनी हुई है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, सात बार, मल्टीपल टाइम्स इस ट्रेंड लाइन से इसने बहुत ही अच्छे से सपोर्ट किया हुआ है। साथ में बात करें अगर इस वाली ट्रेंड लाइन की जो हमारी नीचे वाली है, तो यहाँ से हमारे स्टॉक ने आप देख पा रहे होंगे मल्टीपल टाइम सपोर्ट फेस किया हुआ है। तो ऊपर वाली रेजिस्टेंस लाइन हो जाती है और ये सपोर्ट लाइन यहाँ से एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार काफ़ी अच्छे से यहाँ से सपोर्ट फेस किया हुआ है। तो इन दोनों लेवल्स को मिला के इसने बहुत ही अच्छा काइंड एक सिमेट्रिक ट्रायंगल का फॉर्मेशन कर लिया है, ठीक है। तो ये सिमेट्रिक ट्रायंगल का फॉर्मेशन, इसका ब्रेकआउट किसी भी साइड आता है उस साइड काफ़ी बड़े प्रॉफिट्स हमें देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। इसकी में अगर एंट्री की बात करें तो पहले फिफ्टीन मिनट की कैंडलस्टिक्स को फाइव मिनट टाइम फ्रेम में चेंज कर लेंगे। उसके बाद जैसी कोई अच्छी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक इस वाली ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग देगी तो वहाँ पे हमारी एंट्री एक्टिवेट हो जाएगी और इजीली हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं और काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इसमें हमें देखने को मिल सकता है ट्रेडर्स, ठीक है। तो अगर बात करें इसमें नीचे की साइड की, तो ये वाली जो ट्रेंड लाइन है इसमें क्या है, अगर इसके नीचे कोई अच्छी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक क्लोजिंग देती है तो वहाँ पे भी हमारी एंट्री एक्टिवेट हो जाएगी और इजीली हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं नीचे की साइड भी, और नीचे की साइड भी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हमें देखने को मिल सकते हैं ट्रेडर्स, ठीक है। तो ये रहने वाला है हमारा पहला स्टॉक कल के लिए जो रहेगा, जिसमें काफ़ी बम्पर प्रॉफिट्स हमें देखने मिल जा मिल सकते हैं अगर हम ठीक से अपना ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं तो, ठीक है ट्रेडर्स। तो ये हो गया हमारा पहला स्टॉक। तो चलिए अब डिस्कस कर लेते हैं अपने दूसरे स्टॉक को जो कल के लिए रहने वाला है, वो है हमारा बायोकॉन लिमिटेड का, ठीक है। काफ़ी अच्छी इसमें भी ये फार्मा सेक्टर का स्टॉक है हमारा, ठीक है। इसमें क्या है, काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन देखने में आया हुआ है। जो ये वाली ट्रेंड लाइन है बहुत ही अच्छी सपोर्ट लाइन बनी हुई है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार काफ़ी अच्छे से सपोर्ट फेस कर रहा है। तो काइंडा काफ़ी अच्छी एक मेजर सपोर्ट लाइन ये बनी हुई है। और जिसके जो अंदर वाला जोन बना हुआ है ट्रेडर, जैसे आप देख पा रहे होंगे, ये बहुत ही अच्छा एक सपोर्ट जोन बना हुआ है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार काफ़ी अच्छे से काइंडा ट्रिपल बॉटम बनाया हुआ है, ठीक है। तो इसमें इन दोनों लेवल्स को मिला के काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन देखने में आ रहा है। तो इसमें अगर एंट्री की बात करें नीचे की साइड, तो इस वाली जोन प्लस इस वाली ट्रेंड लाइन दोनों के नीचे आपको फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक हमारी क्लोजिंग देगी तो वहाँ पे हमारी एंट्री एक्टिवेट हो जाएगी और इजीली हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं और काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हमें नीचे की साइड इसमें देखने को मिल सकते हैं और काफ़ी बम्पर प्रॉफिट आ सकता है, ठीक है।
वहीं बात करें अगर ऊपर वाली ट्रेंड लाइन की बात, तो ये भी काफ़ी अच्छी रेजिस्टेंस लाइन है। इतनी ज़्यादा ऑर्डिनरी रेजिस्टेंस लाइन नहीं है, बट फिर भी हम इसे रेजिस्टेंस लाइन कंसीडर कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जब नेक्स्ट टाइम इसने काफ़ी अच्छे से रेजिस्टेंस फेस किया था तो काफ़ी अच्छी इसने यहाँ पे एक पिन बनाई हुई थी, जिस वजह से ये काफ़ी मेजर सपोर्ट रेजिस्टेंस लाइन बन सक बन जाती है। ठीक है, तो इसमें भी हमारी एंट्री के लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। जबकि अच्छी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक इस वाली ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग देगी तो वहाँ पे हमारी एंट्री एक्टिवेट होगी और इजीली हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं और इसमें भी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हमें देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो ये रहने वाला है हमारा दूसरा स्टॉक, इसमें काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हमें बुक करने को मिल सकते हैं। तो ये दूसरा स्टॉक। चलिए अब अपने तीसरे स्टॉक की बात करें अगर जो कल के लिए रहने वाला है तो वो हमारा लॉरस लैब्स का। ठीक है, इसे पिछले काफ़ी टाइम से हम काफ़ी जल्दी जल्दी ट्रेड कर ले रहे हैं, क्योंकि इसमें जो प्राइस एक्शन है काफ़ी अच्छे से अभी फॉलो हो रहा है और बहुत ही जल्दी जल्दी काफ़ी अच्छे अच्छे इसमें पैटर्न्स देखने को हमें मिल जाते हैं। तो इसमें क्या है ट्रेडर्स, जो लॉरस लैब्स है इसमें जो ऊपर वाला जोन है बहुत ही अच्छा है, एक रजिस्टेंस जोन बना हुआ है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार काफ़ी अच्छे से रजिस्टेंस फेस किया हुआ है। ठीक है, जितनी बार भी इसको टच कर रहा है वहाँ से ही नीचे की साइड आ जाता है। और बात करें अगर इस वाले जोन की, सॉरी इस वाली ट्रेंड लाइन की, तो यहाँ से इसने काफ़ी अच्छे से सपोर्ट फेस किया हुआ है एक बार और दो बार। तो इस सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को मिला के इसने बहुत ही अच्छे तरीके से आप देख पा रहे होंगे बहुत ही अच्छा एक असेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन किया हुआ है। जो इस तरीके के ट्रेडर्स असेंडिंग ट्रायंगल होते हैं उनमें क्या होता है कि जो ब्रेकआउट होता है वो मोस्ट प्रोबेबली ऊपर की साइड आता है, बट अगर इसमें नीचे की साइड भी ब्रेकआउट आता है तब भी काफ़ी अच्छे मूव्स हमें देखने को मिल सकते हैं। तो फिलहाल तो अभी हम सिर्फ इसे ऊपर की साइड ही मेनली टारगेट कर रहे होंगे, बाकी नीचे की साइड भी ट्रेड ले सकते हैं। ऊपर की साइड किस तरीके से इस वाले जोन के ऊपर जैसे ही कोई अच्छी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक क्लोजिंग देगी तो वहाँ पे हमारी एंट्री एक्टिवेट होगी और इजीली हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ऊपर की साइड ट्राई कर सकते हैं। वहीं अगर बात करें नीचे की साइड की, तो यहाँ पर कोई अच्छा अगर अच्छा कोई अगर हमारा बियरिश साइन देखने को मिलता है, लाइक कोई अगर इवनिंग स्टार कैंडल हमें देखने को मिल जाती है, या फिर कोई इन्वर्टेड हैमर देखने को मिल जाता है अच्छा, या फिर कोई बियरिश हरामी कैंडल देखने को मिल जाती है, तो वहाँ पे हमारी इसमें ट्रेड एक्टिवेट हो सकती है और हम इस वाली ट्रेंड लाइन तक का वेट करेंगे और एक अपने अंदर की छोटी सी ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं जिसमें काफ़ी अच्छे से प्रॉफिट हमें देखने को मिल सकता है। अदरवाइज़ हम इसमें नीचे के लेवल्स के लिए ट्राई करेंगे, जब इस वाली ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आता है तो उसके लिए हमें थोड़ा वेट करना पड़ सकता है और उस केस में हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं। इसमें जो हमारा एंट्री का तरीका रहेगा वो वही ऑर्डिनरी रहेगा। कोई फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक इस वाले ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग देगी तो वहाँ पे हमारी एंट्री बनेगी और इजीली हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं। तो इसमें भी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हमें देखने को मिल सकते हैं ट्रेडर्स। तो ये हो गया हमारा तीसरा स्टॉक। मैं अपने चौथे स्टॉक की बात करें, बट उससे पहले मैं बता दूं, मैं डेली ऐसे ही आपके लिए चार से पाँच इंट्राडे स्टॉक्स लेके आता हूं जो अगले वाले दिन एक काफ़ी बड़ा ब्रेकआउट हमें देते हैं और काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हमें देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो आपने अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक एंड कमेंट कर सकते हैं। बाकी आपको कोई भी डाउट क्वेश्चन क्वेरी है तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ दिया हुआ है, तो वहाँ पे आप जाके पर्सनल मैसेज कर सकते हैं, जहाँ पे मैं मोस्टली लोगों के रिप्लाई दे देता हूँ जो भी यहाँ पे मैसेज करता है। थोड़ा टाइम लग सकता है बट सबके मैसेज का रिप्लाई उधर मिल जाता है, ठीक है। और टेलीग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री टेलीग्राम है, वहाँ पे लाइव मार्केट के रिलेटेड अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखती है तो वहाँ पे मैं आपको अपडेट कर देता हूँ, ठीक है। तो आप उससे भी जाके मेक श्योर करें ज्वाइन कर लिया है आपने, ठीक है। तो ये रहने वाला था हमारा तीसरा स्टॉक। वहीं अपने चौथे स्टॉक की बात करें जो कल के लिए रहेगा वो है हमारा इन्फोसिस का, ठीक है। इसमें बहुत ही अच्छा एक काइंड सिमेट्रिक ट्रायंगल बना हुआ था, जैसा हमारा पहले वाला स्टॉक में बना हुआ था। इसमें जो ऊपर वाली ट्रेंड लाइन है बहुत ही अच्छी एक रेजिस्टेंस लाइन बनी हुई है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार काफ़ी अच्छे से रेजिस्टेंस फेस किया हुआ है, ठीक है। और जितनी बार भी यहाँ से रेजिस्टेंस लेने के बाद नीचे की साइड एक अच्छा मूव देखने को हमें मिलता है। और बात करें इस वाली ट्रेंड लाइन की तो ये बहुत ही अच्छी एक सपोर्ट लाइन बनी हुई है। यहाँ से हमारे स्टॉक ने एक बार, दो बार, तीन बार काफ़ी अच्छे से सपोर्ट भी फेस किया हुआ है। तो इन दोनों लेवल्स को मिला के इसने बहुत ही अच्छे सिमेट्रिक पैटर्न का फॉर्मेशन किया हुआ है। तो अभी इसमें भी ऊपर या नीचे किसी भी साइड ब्रेकआउट आता है तो वहाँ पे हमारी एंट्री बनेगी। जिसमें क्या ट्रेडर्स मैंने फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडलस्टिक्स ऑलरेडी लगा रखी हैं, तो इसमें जो हमारी एनालिसिस है वो भी फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे ही की हुई है और जो हमारी ट्रेड एक्टिवेट होगी वो भी फाइव मिनट टाइम में कन्वर्ट होने के बाद भी होगी, ठीक है। तो इसमें कोई भी हमारा टाइम फ्रेम का ट्रांजिशन नहीं करना रह रहा रहने वाला है हमें। इसमें क्या है, सिंपली ट्रेड होगी। अगर इस वाली ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग देती है तो वहाँ पे हमारी एंट्री बनेगी, अगर नीचे क्लोजिंग देती है तो नीचे की साइड एंट्री बनेगी। और एंट्री के टाइम ट्रेडर्स याद रखिएगा कि जब जो हमारी कैंडल वो प्रॉपर जब क्लोजिंग दे दे तो उसकी नेक्स्ट कैंडल की जब फॉर्मेशन स्टार्ट होता है वहाँ पे हमें थोड़ी सी ट्रेड एक्टिवेट करनी है। कि बहुत से लोग क्या होता है, ये कैंडल हमारी यहाँ पे एक बार मूव के लेते हुए आई और वहीं पे ट्रेड को एग्जीक्यूट कर लेते हैं। ऐसे लेवल को सिर्फ टच करने से हमें एंट्री नहीं लेनी है। जब प्रॉपर हमें एक वेरिफिकेशन मिल जाएगी हाँ कैंडल ने क्लोजिंग दे दी है तभी हमारी एंट्री बनेगी। ऐसा क्या होता है कि ट्रेड कैंडल यहाँ तक आती है इसके नीचे और उसके बाद दोबारा से मूव लेके ऊपर चली जाती है, तो वहाँ पे आपको फिर लॉस देखने को मिल जाता है। फिर आप मैसेज करते हैं कि इसमें लॉस हो गया या उसमें लॉस हो गया। लॉस होता है बट गलती से ना हो, जो हमारी ट्रेड जो हमारा सेटअप है अगर उसको हम फॉलो कर रहे हैं तब अगर लॉस हो रहा है तो कोई बात नहीं, लॉसेस रिकवर हो जाएंगे क्योंकि हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं होता है। बट अगर आप सही से अगर ट्रेड कर रहे हैं और उसके बाद अगर लॉस हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर आप ट्रेड ही सही से नहीं ले रहे हैं और आपको लॉस हो जाता है तो उस केस में हमें इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना है और वहाँ पे ऑफेंड नहीं होना है। एक्चुअली अपने सेटअप को एटलीस्ट फॉलो करते रहना है। अगर जो सेटअप है एक बार फेल होता है, दो बार फेल होता है, बट उसके बाद एक ही ट्रेड में सारा कुछ रिकवरी रिकवरी भी आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो ये रहने वाला है हमारा चौथा स्टॉक जो कल के लिए रहने वाला है। तो चलिए अपना आखिरी स्टॉक को देख लेते हैं जो कल के लिए रहेगा, वो है हमारा H D F C life का। इसमें बहुत ही छोटा सा पैटर्न बना हुआ है जिससे हम अपना बुलिश बुलिश फॉलन फ्लैग भी बोल सकते हैं, सिमेट्रिक ट्रायंगल भी बोल सकते हैं। इसके जो ज़्यादा चांसेस हैं वो अभी बन रहे हैं नीचे की साइड के ब्रेक के। हालांकि ऑर्डिनरी बुलिश पैटर्न है, बट इसमें जो अभी जिस तरीके का प्राइस हमें देखने में आ रहा है उस हिसाब से इसमें नीचे की साइड ब्रेकआउट आएगा और इसलिए हम अपने पहले दूसरे लेवल्स के लिए ट्राई कर सकते हैं। बाकी अगर इसमें ऊपर की साइड भी ब्रेकआउट आता है तो वहाँ पर भी हमारी एंट्री एक्टिवेट होगी और इसलिए हम अपने पहले दूसरे लेवल्स को ऊपर की साइड भी ट्राई कर सकते हैं। तो इसमें भी काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हमें देखने को मिल सकते हैं। चारों स्टॉक हैं जो कल के लिए रहेंगे, सॉरी पाँचों स्टॉक हैं जो कल के लिए रहेंगे। वो पे आपने पाँचों की एनालिसिस को समझ लिया होगा। बाकी आपको डाउट क्वेश्चन क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको स्टॉक स्पेसिफिक डिस्कशन करना है तो वो भी आप टेलीग्राम पे या इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you traders.